हेलो फ्रेंड्स, आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे सेक्शन 16 सब सेक्शन 2 के एक इंपॉर्टेंट प्रोविज़न की, जो कहता है कि आपको अपना आईटीसी रिवर्स करना पड़ सकता है और साथ ही साथ आपको इंटरेस्ट भी पे करना पड़ सकता है। तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं। उससे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो चलते हैं सेक्शन 16 सब सेक्शन 2 पर। दोस्तों, ये मैंने आपके सामने ओपन किया है सेक्शन 16। इसका सब सेक्शन 2 कहता है कि no registered person shall be entitled to take credit of ITC in respect of goods and supply, goods और सर्विस ऑफ बोथ, अनलेस या तो आपके पास इनवॉइस हो, डेबिट नोट हो, सपोर्टिव डॉक्यूमेंट हो, उसके बेसिस पर आप आईटीसी ले सकते हैं। सेकंड कंडीशन वो कहता है आपको गुड्स एंड सर्विसेज रिसीव हो गई हो। थर्ड वो कहता है कि जो टैक्स चार्ज किया गया है आपसे वो गवर्नमेंट को डिपॉजिट करा दिया गया हो और ही हैज़ रिटर्न और रिटर्न फाइल हो चुकी हो सेक्शन 39 में। अगर ये सभी कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती हैं तो ऐसे केस में आप आईटीसी ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट की, provided that where a recipient fail to pay to the supplier of goods or service or both other than the supply on which tax is payable on reverse charge basis, the amount towards the value of supply along with tax payable thereon within a period of 180 days from the date of issue of invoice by the supplier. अब यहाँ पे क्या कहा गया है, अगर कोई रिसिपिएंट अपने सप्लायर को इन वैल्यू ऑफ सप्लाई की पेमेंट नहीं करता है विद टैक्स, यानी कि value of supply with tax thereon, यानी कि जो भी आपके इनवॉइस की वैल्यू है प्लस जितना उस पर टैक्स चार्ज किया गया है, अगर आप अपने सप्लायर को वो पेमेंट नहीं करते हैं 180 दिन के अंदर अंदर, कौन से 180 दिन, जो उस इनवॉइस की डेट है उसके 180 दिन के अंदर अंदर अगर आप उसको पेमेंट नहीं करते हैं तो ऐसे केस में an amount equal to ITC availed by recipient shall be added to his output tax liability. तो जो आपने आईटीसी लिया है वो आपकी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी के अंदर ऐड कर दिया जाएगा along with interest thereon, और उस पर ब्याज भी लगा दिया जाएगा in such a manner as may be prescribe. जो मैनर प्रेस्क्राइब किया गया है उसके अकॉर्डिंग, क्या मैनर प्रेस्क्राइब किया गया है ये मैं आगे आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो अभी तक का जो बात हमें समझ में आई है कि अगर आप इनवॉइस डेट से 180 दिन के अंदर अंदर अपने सप्लायर को पेमेंट नहीं करोगे तो आपने उस इनवॉइस के बेसिस पर जो आईटीसी क्लेम किया है वो आपको रिवर्स करना होगा, उसे अपनी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में दिखाना होगा और साथ ही इंटरेस्ट की पेमेंट भी करनी होगी। तो ये चीज़ आपको हो गई है आई होप क्लियर। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ कि अगर आप बाद में पेमेंट कर देते हैं तो दोबारा से आप उसका आईटीसी क्लेम कर सकते हैं। ये नीचे दिया गया है, provided also that recipient shall be entitled to avail input tax credit on payment made by him of the amount towards the value of supply और goods और both along with the tax payable thereon. तो बाद में अगर आप उसकी पेमेंट कर देते हैं तो आप उस आईटीसी को दोबारा से ले लीजिएगा। अब हम बात करते हैं कौन सा मैनर प्रिस्क्राइब किया गया है, किस तरीके से ये पेमेंट होगी, कितने रेट पर इंटरेस्ट जो है चार्ज किया जाएगा, किस दिन से चार्ज किया जाएगा, ये सभी बातें अब हम देखेंगे। इसकी इन सभी मैनर की बातें हैं रूल 37 के अंदर। तो चलिए देखते हैं रूल 37 हमें क्या कहता है। ये मैंने ओपन किया यहाँ पे आपका रूल 37। तो दोस्तों हम यहाँ पे देखते हैं रूल 37 हमें क्या कहता है। रूल 37 हमारा बात करता है आईटीसी रिवर्सल की। तो दोस्तों ये है रूल 36 आईटीसी एंड रूल 37 जो हमारा बात करता है reversal of ITC in case of non payment of consideration. तो यहाँ पे हमारा रूल 37 हमें देखना है और इसमें दिए गए मैनर के अकॉर्डिंग ही हमें पेमेंट करनी है। चलिए क्या मैनर प्रिस्क्राइब किया गया है। A registered person who has availed ITC on any inward supply of goods and service or both but failed to pay to supplier thereof the value of such supply along with the tax payable thereon within the time limit specified in second proviso to subsection 2 of section 16. तो रूल 37 कहता है कि अगर किसी रज-, कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन जिसने आईटीसी तो ले लिया है लेकिन उसने सप्लायर को पेमेंट नहीं की है एज पर जो हमारा प्रोवाइजो दिया गया है सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 के अंदर। क्या प्रोवाइजो दिया गया है कि डेट ऑफ इनवॉइस के 180 दिन के अंदर अंदर आपको सप्लायर को पेमेंट करनी है उन गुड्स की with tax. Shall furnish the detail of such supply, the amount of value not paid and amount of ITC availed of proportionate to such amount not paid to the supplier in form GSTR 2 for the month immediately following the period of 180 days from the date of issue of invoice. तो रूल 37 में हमें कहा गया था कि इमीडिएटली जब वो आपके 180 दिन ख़त्म होंगे उसके बाद आपको अपनी GSTR 2 के अंदर जो है उसको दिखाना है। लेकिन G S T R two तो हमारी ऑपरेशन में है ही नहीं, तो फिर हम क्या करेंगे? Provided that value of supply made without consideration as specified in Schedule 1 of the Act shall deem to have been paid for the purpose of second proviso to subsection 2 of section 16. Provided further that the value of supply on account of any amount added in accordance with the provision of clause B of subsection 2 of section 15 shall deem to have been paid for the purpose of section uh, second proviso to subsection 5 of subsection 2 of section 16. तो यहाँ पे उसने कहा है कि जो भी अमाउंट ऐड की जाएगी सेक्शन 15 सबसेक्शन 2 क्लोज बी के अकॉर्डिंग, वो भी हम इसी सेक्शन के अंदर लेंगे। किस सेक्शन के अंदर? सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 के अंदर। अब यहाँ पे उसने कहा है the amount of ITC referred in sub rule 1 shall be added to the output tax liability of the registered person for month in which details are furnished. तो आपको ये जो आईटीसी रिवर्स आपका जो होगा वो आपको अपनी आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी के अंदर जो है ऐड करना है उस महीने में जिस महीने में आप इसकी डिटेल्स दे रहे हैं। The registered person shall be liable to pay interest at the rate notified under subsection 1 of section 50 for the period starting from the date of availing credit on the supply till the date when the amount added to the output tax liability. तो यहाँ पे आपको जो चीज़ें ध्यान में रखनी है वो मैं आपको शॉर्ट में बता रही हूँ। दोस्तों यहाँ पे कहा है कि आप अपनी जी एस टी आर 2 में उसको दिखा दीजिए और अपनी जी एस टी आर 3 की जब आप रिटर्न फाइल करें तो उसमें आप उस टैक्स की पेमेंट कर दीजिए। लेकिन हमारी जी एस टी आर 2 जो है वो ऑपरेशन में नहीं है, हमारी केवल और केवल जी एस टी आर 3 है, थ्री बी है जो कि ऑपरेशन में आई है। और G S T R three B को भी जो सरकार है, जो हमारी सी बी आई सी है, उसने रिटर्न घोषित कर दिया है। तो अब क्योंकि G S T R 2 नहीं है तो आपको ये अपनी आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी जो है वो G S T R three B के अंदर दिखानी है और विद इंटरेस्ट उसकी पेमेंट करनी है। इंटरेस्ट आपको किस रेट से लेना है, जो आपको रेट दिया गया है सेक्शन 50 के अंदर। सेक्शन 50 के अंदर कौन सा रेट दिया गया है, जो हमारा 18% का रेट है, आपको उसी रेट से देना है। कब से आपको देना है वो भी यहाँ पे दिया गया है। क्या दिया गया है? The registered person shall be liable to pay interest at rate notified under subsection 1 of section 50 for the period starting from the date of availing credit on such supply till the date when the amount added to output tax liability. तो जिस दिन आपने आईटीसी बुक किया है, जिस दिन आपने वो आईटीसी लिया है, उस दिन से लेकर के जिस दिन आप इसे अपनी आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी में ऐड कर रहे हैं उतने पीरियड का आपको इंटरेस्ट देना होगा। वो चीज़ यहाँ पे जो है क्लियरली मेंशन की गई है। The time limit specified in subsection 4 of section 16 shall not be applied to claim for re-availing of credit in accordance with the provision of Act. तो 16(4 के अंदर जो टाइम लिमिट दी होती है आईटीसी क्लेम करने के लिए कि एक फाइनेंशियल ईयर का आईटीसी आप कब तक क्लेम कर सकते हैं, जो फॉलोइंग आपका सितंबर आ रहा है, मान लीजिए फाइनेंशियल ईयर 19-20 की अगर हम बात करें तो 19-20 के बाद जो सितंबर 2020 आएगा उसकी थ्री बी की रिटर्न तक आप आईटीसी क्लेम कर सकते हैं। तो ये टाइम लिमिट जो है वो इस केस में अप्लाई नहीं होगी। किस केस में? अगर आप सप्लायर को पेमेंट कर देते हैं तो दोबारा से आप ये क्रेडिट ले सकते हैं। इस क्रेडिट को लेने के लिए सोलह चार की जो टाइम लिमिट है वो एप्लीकेबल नहीं रहेगी, वो क्लियरली यहाँ पे लिखा गया है। तो दोस्तों काफ़ी सारे लोगों को ये डाउट है कि ये 180 दिन की पेमेंट जो है ये इसका कोविड में कोई रिलीफ मिला है, तो ऐसा कोई भी रिलीफ अभी तक अनाउंस नहीं किया गया है। मुझे नहीं लगता ऐसा कोई रिलीफ अभी तक दिया गया है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि ये जो इम्पोर्टेंट सेक्शन है इसकी वजह से आपको अपना आईटीसी रिवर्स करना पड़ सकता है। तो ये थी काफ़ी important information. Thank you for watching.